तो नमस्कार दोस्तों, आप सभी लोगों का हमारे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों मैं अब अपना टेप जो है लगाने जा रहा हूं, जो सिल्वर टेप मैंने फ़्लिपकार्ट से मंगाया है। आप अमेज़न से भी मंगा सकते हैं। दोस्तों सौ रुपये से लेकर के दो सौ, तीन सौ, चार सौ जैसा चाहें वैसा आप ले सकते हैं। बीस मीटर, उसके अलावा दो इंच में है, तीन इंच में है, चार इंच में है, और उसके अलावा दोस्तों बीस मीटर में है, पचास मीटर में है, साठ मीटर में है, सत्तर मीटर में है, जैसा चाहें वैसा ले सकते हैं। लेकिन उससे पहले दोस्तों अगर आपका डिश अगर बिल्कुल सही है, उभरा हुआ नहीं है, जो भी आप मरम्मत किए हैं, तभी ये काम करेगा। अगर ये कहीं से उठा बैठा है, अप डाउन है रिपेयरिंग करने में, तो यह काम नहीं करेगा। क्योंकि दोस्तों मैंने भी ऐसे ही किया है। अब हम काम में लग गए हैं, दूसरे काम में, मूर्ति का काम हमारा स्टार्ट हो जाता है इस समय, तो हमने समय ठीक से दे नहीं पाया और समय नहीं मिलने के वजह से शॉर्टकट काम किया।
एकरे लगे खड़ा हो तू, पता चली कितना ऊंच ह। छुए ना
और वैसे तो दिख तो नहीं रहा था, वैसे तो ठीक लग रहा था, कहीं बहुत मामूली सा उठा हुआ था, लेकिन सिल्वर टेप चिपकाने के बाद ज़्यादा दिख रहा है। जहाँ जहाँ से उठा हुआ है वहाँ वहाँ से बिल्कुल स्पष्ट दिख रहा है, वीडियो में आप देख सकते हैं। तो धीरे धीरे करके दोस्तों दो घंटे में हमने इसे पूरा लगा दिया और इसके बाद रिजल्ट मैं आप लोगों को चला करके दिखाऊंगा नेक्स्ट वीडियो में। दोस्तों पहले मेरा अस्सी पर कुछ नहीं आता था, चाहे प्राइम फोकस डिश हो, चाहे फाइबर हो, चाहे चार फीट हो या छः फीट हो। लेकिन धीरे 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 कोशिश और प्रयास करते करते दोस्तों पहले ग्यारह चैनल आया, फिर बाईस चैनल आया, फिर तैंतीस चैनल आया और फिर पैंतालीस चैनल आया, और उसके बाद दोस्तों अंठावन चैनल आया। और अंठावन लगभग एक महीने से चल रहा था दोस्तों। लेकिन यह सिल्वर टेप लगाया था तो कामयाबी तो हमें कोई ज़्यादा नहीं मिली है, लेकिन सिग्नल तो हमारा कुछ बढ़ा नहीं है, उतना ही है। लेकिन सभी भाइयों को मालूम है कि सिल्वर टेप लगाने से सिग्नल दो चार परसेंट तो बढ़ ही जाता है, लेकिन हमारा कोई रिजल्ट नहीं निकला। उसका कारण ये है कि हमारा एक दो जगह डैमेज रहता तो कोई बात नहीं, चार जगह पांच जगह डैमेज रहता तो कोई बात नहीं, लेकिन हमारा किनारी दस जगह से टूटा हुआ था और कहीं कहीं का तो टुकड़ा ही गायब था, और बीच में से हमारा पंद्रह जगह टूटा हुआ था। तो अगर दो चार जगह रहता है तो समझ में आता है, पाँच छः जगह अगर चार चार पाँच पाँच इंच, इंच सात सात इंच अगर खड्डे हों तो कितना कोई मरम्मत करेगा।
और जितना ही रिपेयरिंग करेंगे काफ़ी समय देना पड़ेगा, और जहाँ कहीं अगर असर कसर रह गया, अप डाउन रह गया, तो वहाँ पर सिग्नल भरपूर नहीं आएगा, यानी ये छतरी का जो है भरपूर सिग्नल नहीं ले सकते हैं। और अगर कवरेज नहीं है आपके एरिया में जिस सेटेलाइट का, उस पर तो और भी रिजल्ट नहीं मिलेगा। तो यही हुआ दोस्तों। और एक और गलती हो गई है, ये जो लकीरें आप देख रहे हैं ना, ये थोड़ा दूर दूर लग गया है दोस्तों। दूर दूर का मतलब कि कुछ फांका हो गया इसमें, एक मिलीमीटर दो मिलीमीटर का गैपिंग हो गया है। इस गैपिंग के वजह से क्या हो रहा है कि यह जो है, ये उस पे से जो टेप लगा हुआ है ना, वो टेप के साथ ये उकच रहा है, उसे मतलब उखड़ जा रहा है, ऊपर से टेप छोड़ दे रहा है। तो जब टेप छोड़ दे रहा है तो ये उठ जाता है, रोलिंग करने लगता है, रोलिंग होता है हल्का हल्का। और अगर एक के ऊपर एक अगर मामूली एक एम एम दो एम एम अगर चढ़ा रहा होता तो बिल्कुल शाइनिंग भी बढ़िया आता और ये ऊपर से उकचता नहीं, उकचने के बजाय चिपकते रहता, पक्का बढ़िया से चिपक जाता। तो यही कमी है दोस्तों इसमें, और ये बीमारी पकड़ में आ गई है। बाकी मैंने पेंट करने से पहले भी टेस्ट किया था, इस पर उतना ही सिग्नल जितना कि पहले था, और इस पर सिल्वर टेप लगाने के बाद भी हमें उतना ही सिग्नल मिला। और भाइयों का चार पाँच परसेंट तो बढ़ा, लेकिन हमारा हमें जो है इस पर कोई रिजल्ट नहीं मिला। और ये तापमान बहुत अधिक देने लगा दोस्तों, बहुत तगड़ी आंच देने लगा। अब हम इसे ऐसे छोड़ के अगर चले जाएं तो एल एन बी भी जलने का ख़तरा है। तो दोस्तों हमने इस पर पेंट मार दिया फटाफट, और जब पेंट मार दिया तो यह देखने में तो सही हो गया, लेकिन फिर भी हमें सिग्नल में कोई इजाफा नहीं हुआ, सिग्नल हमारा ज्यों का त्यों ही रहा। तो दोस्तों अब जो है मैंने पाँच बजे भोर में इसे स्कैन किया, तो दोस्तों अस्सी के हमें अस्सी चैनल मिलने लगे। पहले मिलता था अंठावन चैनल, जो एक महीना से मैं इसे देख रहा था। अरे देखने को कौन सा देखता है, सबसे बड़ी बात तो ये है कि दूसरे लैंग्वेज का ये चैनल है, और इंडियन चैनल जो भी डी डी फ्री डिश वगैरह है वही आदमी यूज कर पाता है, बाकी तो शौकिया वाली बात है। तो अस्सी पर दोस्तों मैं मुझे जो है अस्सी का अस्सी चैनल मिल गया, लेकिन सिग्नल अगर दो तीन परसेंट अगर ज़्यादा रहा होता तो यह सारा दिन चलता। लेकिन दोस्तों यह जब तेज़ धूप होती है तो फिर यह जो है खिचपिच करते हुए चैनल गायब हो जाता है। जैसे जैसे दस ग्यारह बजता है तैसे तैसे गायब हो जाता है। सिग्नल देख लीजिए दोस्तों, संतावन अट्ठा सैंतीस अड़तीस है ये बीजू वाली टीपी पर, और ऊपर पचपन है। पहले ऊपर चौंसठ था और नीचे सैंतीस अड़तीस था, कभी कभी उनतालीस भी हो जाता था, लेकिन इस समय सैंतीस अड़तीस दिखा रहा है। तो ऊपर का लेंथ थोड़ा घट गया है, मैं मीटर में आपको स्पष्ट दिखा रहा हूँ। और जो दोस्तों जो वर्टिकल की तीन टीपी हमें नहीं आती थी पुरानी वाली, वो भी मिलने लगी, और तीन टीपी हॉरिजॉन्टल की मिलती थी और वो धीरे धीरे वो सब स्क्रम्बल हो गए। और डिश को जो फाइनल पोजीशन पर मैंने ले लिया है, और तीन हॉरिजॉन्टल का तीन वर्टिकल का मिलाकर अस्सी चैनल हमें दोस्तों मिल गया है, लेकिन अभी भी सिग्नल की कमी बनी हुई है। तो नेक्स्ट वीडियो में मैं आप लोगों को दिखाऊंगा कि किस प्रकार से मुझे अस्सी चैनल मिल रहा है और क्या-क्या उसकी दिक्कतें हैं और कितना अभी उसे सेटिंग करना है। और भरपूर आप लोगों को मैं इसका रिजल्ट दिखाऊंगा। अभी तो मैं इसे शॉर्ट कोट पेंट वगैरह कर देता हूं और ताकि ये जो जो तापमान इसका अधिक है वो कम हो जाए। तो भाई लोग कमेंट में आप बता सकते हैं कि क्या कमी की वजह से हमें सिग्नल नहीं बढ़ा है, तो अपना अपना राय हमें दे सकते हैं कमेंट बॉक्स में। और अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक सब्सक्राइब अवश्य कीजिएगा। Thank you, धन्यवाद दोस्तों।